जाहिन मैं आरक्षक रवी कुमार आज के टूटरियल वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वाधर करता हूँ आज के टूटरियल वीडियो में मेरे कोईश्टेक्टर रहेंगे Constable Mohit Kumar, Constable Kirshan Khanh Chobay और Constable Morever आज के Tutorial वीडियो में हम Camelong को कवर करेंगे Tutorial वीडियो के दोरान हम Camelong नाम, काम, Technical Specification, Name of the Parts और Safety Majors, Trouble Shooting, Operating Procedure और Maintenance को कवर करेंगे Firstly, यह है Camelong के नाम से जाना जाता है इसको The Hoist के नाम से भी जाना जाता है यह है U.S. से दोरा बनाया गया हुआ है इसका काम, किसी भी कुवे या गड़े में गिरे वे किसी व्यक्ती जानमर आदी को रेस्ट्यू करने के लिए या उठाने के लिए इसका यूज किया जाता है Technical Specification यह है Green Powder Coated Aluminum दातू से बना हुआ है इसका वेट 54 केजी है और इसकी वेट कैपेसिटी 250 केजी है इसका Base Dimension 57 इंच है Camelong Equipment के पार्ट इस परकार है सबसे पहले Base Assembly इसके बाद Maast Assembly इसके बाद Maast Assembly में इसके बाद रोब हंड़ेड मेटर जो पाच एमेम की होती है फ्लक्सिबल स्ट्रेचर स्ट्रेचर केरी बैग कि हारनेस असेंड़ कराविनर अपर उपसेट मास्क अब हम आप सभी को इस इकुमेंट के ओपरेटिंग प्रोसीजर के बारे में बताएंगे और उपरेट करके भी दिखाएंगे ओपरेटिंग प्रोसीजर में सरपर्थम इकुमेंट को इंस्टोल करते हैं इंस्टोल में सबसे पहले जमीन प्लेट और सोलिड होनी चाहिए पहले बेस प्लेट को बगाएं प्लेट करने चाहिए प्लेट को चाहिए रड़ को visi बुम्ल չड़त प्लेट करने लाल घपे हो फिर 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 पकल्ट कार्ब और भाँ तब फिर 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 हुआवड़ प्राइवड़ सर्फित डाइनेमिक रोप के एक सिरे को रिंच में डालते हुए एंटी क्लॉक वाइज उसके हैंडल को घुमाएंगे जिससे ये रिंच इस रोप को हमें पुली तक चड़ाने में मदद करेगी रसी के सिरे को पुली के सहारे अपर मास्ट तक ले जाएंगे और फिर रसी के एंड को इस अबजेक्ट को हमें उठाना है या विक्टिम को किसी गड़े से बाहर ले आना है वहां तक रोप को एंटी क्लॉक वाइज घुमाते हुए ले जाएंगे जब आप लोग की सहांता से इसी विक्टिम को उठाएंगे तो रसी के एक सिरे पे फिगर ओफ एड जो की एक मजबुद रूप बनाने के काम में उभयोग किया जाता है उसे हम ये एक एंड पर बनाएंगे फिगर ओफ एड बनाने के बार इसे मजबुद धम नॉट बांद कर लॉक करेंगे वीडियो में बताया गया फोल्डेवर स्टेचर के बारे में आपके सामने रखा हुआ ये फोल्डेवर स्टेचर अब इसको हम खोल कर विक्टिम को इसमें कैसे स्टेबलाइज करेंगे वो हम आपको करके दिखाएंगे इस स्टेचर को खोलना और पेसेंट को इस्टेबलाइज करने का तरीका आपको मोहित कुमार और मोरेभगत बताएंगे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये स्टेचर को इसका नाम भी फोल्डेवल है इसको खोल रहे है अब हमें सिनारियो दिया गया था कि एक विक्टिम हुआ में गिरा हुआ है या किसी गहराई में पड़ा हुआ था तो अब इसको कैसे इस फोल्डेवर इस्टेचर पे स्टेबलाइज करेंगे ये हमारे दोनों को इंस्ट्रक्टर्स आपको करके दिखाएंगे दिये गए सिनारियो के नुसार यहां पर एक विक्टिम खड़े में पड़ा हुआ है जिसके पास हमारे रेस्क्यूर अभी पहुँच चुके हैं और आपको रेस्क्यू करके दिखाएंगे सबसे पहले विक्टिम के आसपास और विक्टिम का हजार मुप्त किया जाए हजार मिटिगेटेट अब ये सर्वाइकल कोलर का यूज किया जाए सबसे पहले सर्वाइकल कोलर मेजर्मेंट किया जाए सर्वाइकल कोलर का प्योग हम इसलिए करते हैं ताकि विक्टि के स्पाइनल कोलम में कोई चोट पोट ना हो लोईस्टिक प्रवाइड रेविलर साइज सर्वाइकल कोलर 2 तो 9 light सर्वाइकल कोलर identify को सर्वाइकल कोलर कोल थाई प्लाई Sлонgg ना प्रवाइकल्स्वाइकल लाइस अल्दिक प्क्रवाइकल कोलर थाइए मंटोलेप मंटोलेप रस्क्यूर्स मुव माराइट मुव मुव रस्क्यूर्स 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 मपरoga ब्रलों मुव प्रविण को फोल्ड बर इस्टेशर पर सिफ्ट किया जाए ज़ाएं कि विक्टिम को हमेशा आराम दाएक में लेटा जाए और इस्टेशर स्ट्रेप की मदद से विक्टिम को अच्छे परकार से स्टेबिलाइज किया जाएं हंगिंग स्ट्रेप को कहरा बिना में लोग किया जाएं सभी स्ट्रेप को एक बार फिर दोबारा से चेक किया गए जाएं कहीं लूज तो नहीं है अब बिन को कैमलों की सिधाएं में नहीं देजाएं रेस्ट्यूर्ट्स टेक पोजिशन रेस्ट्यूर्ट्स ओन माइ कमांड लिप्त बेशेंट वन टो लिफ्त वन टो लिफ्त वन टो लिफ्त सब्सक्रीजr, में लेफगर क рекुर्णिझ करवे, लेफ नक शील्सक, मापंट री प्रिपगीज़ हमें ru ुय करें, बिल की सीजिक ख़र लेफ के मातर है, ख़र की कश विन्हों कीले। वो मैंगे मेंगे मेंगे मेंट लटन अब मेंगे अब इसे परकार, हम किसी । खुबे, या, गड़े, या, किसी भी गहराही के स्थान से इस एकुमेंट के मदस्थे, हम किसी भी विक्टिम को उपर लाए जा सकता है अभी विप्टिम को नीचे उतारने के लिए डिजिटल वेंज को एंटे क्लोग वाइस नुमाया जाएगा वो विप्टिम को सिर्फ जोड में उता है कि कुम्मेंट को प्रेट करते समय है कुछ ध्यान में रखने वाली बाते इस प्रकार है सबसे पहले बेस प्लेट को हमेशा सोलिड और फ्लैट सर्पेस पर ही रखने कि अज़िए बेस को आफसक्तानों साथ डाइमेंशन करें कि अज़िए बबल्स का मिलान किया जाएगा अगर बबल्स सेट नहीं है तो उसको सेट किया जाएगा क्रेंक विंच में रशी अच्छी परकार से इंसर्ट की जाएगा रोप में फिगर आउप एट और थम नोट लगाए जाएगा और विक्टिम को फोल्डेबल स्टेचर की मदद से फोल्डेबल स्टेचर और केरबिन की मदद से आसानी से उठाएगा इस एकुमेंट को हम दो परकार से यूज किया जा सकता है मोटर से भी और मैनुवल मोटर से यह 30 फिट पर मिनिट तक उठाता है यहाँ पर मोटर का यूज किया जाता है और मैनोली है तेरा फेट पर मिनट उठाता है अभी हम आपको इस एकुमेंट के ट्रबल सोट और उनको दोर करने के उपाई के बारे में बताएं सबसे पहले एकुमेंट को कभी भी दलदली, रेतिली और पानी वाली जगे में ना रखा जाएं जिससे के एकुमेंट डिस बैलेंस हो सकता है तो हमेशा एकुमेंट को सोलिड और फ्लेट सर्पेस में ही रखा जाना चाहिए रोप को हमेशा चेक करके ही लगाए जाए रोप में कहीं जोड या कोई क्रेक तो नहीं है और रोक में कभी भी किसी परकार का जोड ना लगाए जाए NDRF में किसी भी equipment को इस्तेमाल करने से पहले ध्यान में रखने वाली सबसे महतो पूर्णवार सब पूर्णता हमारी PPE कम्पलीट हो सबसे पहले safety helmet इसका इस्तेमाल हम अपने सीर को बचाने के लिए करते हैं safety goggles इसका इस्तेमाल हम अपने आखों को बचाने के लिए करते हैं जैसे कि इसमें कोई धूल गर्दा या कोई कंड ना चला जाए उसके बाद dust mask इसका उप्योग हम धूल गर्दा को नाक और मुह में जाने से बचाने के लिए करते हैं ear plugs इसका इस्तेमाल हम अपनी कानों में हमारी सौन सक्ती से ज़्यादा आवाज ना जाए उसके लिए करते हैं heavy duty gloves इसका इस्तेमाल हम अपनी हाथों को बचाने के लिए करते हैं knee pad इसका इस्तेमाल हम अपनी घुटनों को तता एक आराम दयक पोजिशन बनाने के लिए करते हैं heart toe boot इसका इस्तेमाल हम किसी भी हजार्डस जगा पे आसानी से जाने और वहाँ पर काम करने के लिए कोई धूल कर या कोई गरम वस्तु अचानक ना चली जाए अभी हम सेफ्टी मेजर्स पोर्शन को कवर करेंगे सबसे पहले सेफ्टी मेजर में हमेशा पीपी का उप्योग करें कारी हमेशा पीयर में ही किया जाए रोप हमेशा मजबूत और बिना जोडकी होनी चाहिए की साफ सपाई बहुत ही अवश्यक है रोप को हमेशा चेक करना चाहिए और यूज़ करने के बाद साफ करके ही रखाए ओपरेशन की समापती के बाद हम कैमलों को फोलते से मैं ज्यान में रखने वाली सबसे पहले उसी एकुमेंट उसी एसेसरी को खोला जाए जो सबसे ब अबाद नोट को खोला जाए उसके बाद रोप को डिजिटल विंच को और डिक रंक हैंडर की मदस्टे एंटी क्लोकवाइज क्लोकवाइज कुमा जाए जाए डिजिटल विंच को मास्ट असम्मली से अलग किया जाए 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 कि उसके बाद देश को एक एक पार्ट में अलग अलग किया जाए अभी को मैट के सबी पार्ट को और रोब को एक बार फिर से चेक और रोब को अच्छी परकार से फोल्ड करके ही रखते हैं यह था मारा क्यामलों का ट्यूटोरियल वीडियो जो आपके सम्मूख पेस किया गया सब्दात जहिन